नमस्ते दोस्तों मेरा नाम है माईपाल चोधरी और मैं माईपाल इंटेर डेकोरेटर चैनल में आपका स्वागत करता हूँ और आज हम आए है एक न्यू किच्चन बनाने को और इसका काम पूरतरे से कंप्लेट हो गया है और किच्चन के मालिक भी हमारे साथ में है और काम किया है यह हमारे सेट दत्ता जी एंडे और आपको कैसा लगा हमारे काम अच्छा लगा एक नंबर सुना इस वीडियो में और हमारी जो मालिक है वो खुद बता रहे के काम में एक दूम अच्छे से हुआ है अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए औ और बेल आइकन दवाना कभी न भूले और जो भी आपका प्रस्न है वो हमें कमेंट बोक्स में लिखके सेंड कीजिए हम आपका उत्तर जल्द ही देंगे और जैसा कि आप देख पा रहे है यह माइक्रोब और ऑवन के उपर कजो केबिनेट बनाया है वो इसका धकन में खो नीचे में यह अनाज रखने की कोठी है इसके अंदर डाइरेक्ली गयों चावल कुछ भी अनाज भरा जा सकता है यह केस्टर वील पे जमीन पे चलने वाली ट्रोली है इसमें कभी कोई प्रकार का मेंटेनस नहीं आता है और आगे में हम आपको स्टेप बाई स्टेप जाके आपको दिखाएंगे यह देखे एकवा गार्ड इसके अंदर आधे केबिनेट में रखावा है और यहां से जब भी पानी लेते तो पानी की बुंदे सीधे नीचे आ जाती और प्लाइवुड घलने का कोई चांस नहीं रहता और यह चिमनी के बाजू के उपर गे ब जाते हैं तो यह चीमनी ओन हो जाती है फिर से विपरित पीसा में जब दूसरा हाथ को माते है तो यह चीमनी वापस हो जा रही है अभी यह चीमनी और यह देगो जैसे मैंने हाथ को माय यह इसकी लाइट अंडिकेट करने लग गई है اور दूसरा जो केविनेट है वह सेम जैसा पहला केविनेट था वैसे यह है यानि चिमनी के दोनों साइड इसमें यह जो छोटे वाले अपने सामान रखने के डिबे रहते हैं वह रखने के लिए उपर में बनाते हैं और इसमें फॉस्टेड ग्लास का फ्रयोक किया वाए और यह जो मंदीर है यह सबसे एक इंपोर्टेंट और ध्यान आकरसित करने वाली वस्तु है इसमें जो हमने पैटर्न यूज किया है वह बहुत कम आपको देखने को मिलेगा क्योंकि यह इस साल का यह हमारा नया अविसकार है और इसका मैं आपको डेटेल वाइज धीरे दीरे बत दूँगा अब इसमें देखो यह मौर पंक लगेवे हैं और मैं इसके उपर हाथ गुमा रहा हूं फिर भी यह मौर पंक इदर उदर नहीं हो रहे यह नेचुरली मार्केट से खरीदेवे यह मौर के पंक है और इनको काच के साथ सेंट्विस पैटन बना के अंदर डाला भ को बहुत ही खुबशूरत दीक रहा है और जान तक अपन ट्रॉली की बात करें यह कटलरी बास्केट है इसको मैंने पिछले वीडियो में इसका एक वीडियो बनाया है आई बटन में उसका आपको लिंक मिल जाएंगा वहां से आप इस वीडियो को देख सकते हैं और यह ज जो प्लेन बास्केट है किसी किसी के नीचे में जाली है किसी में तार है और यह बहुत अच्छी क्वालिटी की स्टील की ट्रॉल्या है यह 2,500 रुपे के प्राइस में मार्केट में आसानी से हर प्लाइवुड सोप पे उकलब देती है और इसका जो माई का है हमने वाइट और यह बीच में वास बेसिन का एरिया है हालांकि यह किचन पूरी तरह से एकदम पूराना था आप पिछला वीडियो जब देखेंगे मैं उसकी लिंक के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा वहां से आप देखेंगे तो एकदम पूराना किचन है और हमने इसको पूरी त आप मुझे कमेंट में और मेरे जो सोचल साइड जैसे फेस्बूक है ट्विटर है आप इस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हैं इन सब का में लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और यहां पर यह प्रिच की जगा च्वड़ी हुई है और पूरे कीचन का लुक है वह बहुत ही खूबशूरत दिख रहा है आप यह देखिए पीछे में जो यह वाल पेपर लगावा है यह एक दो में से पत्थर टाइप का वाल पेपर है और यह एक हमने सामान रखने के लिए अलग से एक रेक बना दी है इसमें बाहर से देखने के लिए एक हॉल की तरफ एक विंडो भी है चोटी सी इस विंडो के हिसाब से उपर में हमने कि यह मेडिशन अंपाउड बना दिया है जहां पर अपन दवायों का सामान रख सकते है उसमें एक हाइड्रोलिक गेस पंप लगाया है बहुत कंपनी का यह गेस पंप है और इसमें जो ह फैडा वाला दर्वाजा इसमें भी सर्फ से दडाले है और जो मेने हाथ लगया यह ग्लास से फौंट। इंप ग्लास सकते हैं इस संद्रिंट्ट ग्लास ब East actual अब नए समय में नए समय में और च्छा ध्र। फोस्टUND GELAS liquidity लोग बहुत अच्छा दिखता थोड़ा इसके अंदर से समानि दीखता सीकिर को में रहे हैं ऑर में तो यह एक बाहर से जो GELAS का जो लुख है और इसकी जो फरीनिशंग जो यह दर्वाजे का हमने काम किया है इसमें 18 mm प्लाइ की पैनेलिंग की हुई है और इसके उपर PVC डार कलर की माइका लगए हुई है इसकी भी लाइप बहुत अच्छी रहती है पीवीसी माइका की और जो वाल पे है वो लस्तर पेंट किया हुआ है मालिक भी बीच बीच में गोमते बे दीखाई दे रहे हैं मालिक भी इस किचन का मोाइना कर रहे है और कि इसकी ऑपनिंग होने वाली है जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमने पुरा step by step देख पा और दिखाया है आप में इसे हर एक इस टेप को को जो अने भी हाइडवेर यूज किया है जो भी हमने plusивать हर तोटली किछन का काम है कितने रुपे तक लीबर कोश्ट के साथ गया है तो जासा कि प्लाइवूड की बात करें हमने जो प्लाइवूड यूज किया है वह वह अट्रायम आपका सिय और वह मारGDM स्सक्राव से पांच हजार रुपए से फिर पे तक हफी plains कि यूद्य कि थी वह प्रोफाइल थोड़ा कोश्टली आता है उसका जो सब्सक्राइब है और उसका जो हैंडल फाइप रहता है वह चोई सो रूपे का एक दस फीट मिलता है फिर उसको काट कूट के उसमें कनेक्टर लगा के उसकी फ्रेमा तयार की जाती है फिर उन फ्रेमा को खोल के उसके है जो फ्रेमा सब्सक्राइब हो चाइब हो जाए ऊसके लिए हमने 50 mm की जो यूज किया है और इसमें पांच एमिन के ग्लास डाले हैं और फोस्टेड किये वे ग्लास थे पूरे इस कीचन को बनाने को टोटली लेबर कोस्ट के साथ में दो लाख रूपे का खर्चा आया है और इसका जो लेबर कोस्टिंग रहता है वो मिनिमम साथ हजार रूपे रहता है तो अगर आपको ये व वीडियो हम जल्द ही लेके आ रहे हैं और इस कीचन का जो पूराना वीडियो है वह आप में डिस्क्रिप्शन में लिंक पे जाके देख सकते हैं तो आपको ठीक से समझ में आ जाएंगा और थेंक्यू सो मच मिलते हैं अगले वीडियो में नमस्कार